नमस्कार, कैसे हैं आप सब दोस्तों। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम आपके लिए पटवारी की शानदार एक सीरीज लेकर आ रहे हैं मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान की दोस्तों। और आप सभी को पता है कि 19 तारीख को पटवारी की फॉर्म की लास्ट डेट है, तो आपने अभी तक अगर फॉर्म को सबमिट नहीं किया है तो जल्द से जल्द फॉर्म को सबमिट कर दीजिए। तो आइए आज अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं अपने आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा, मध्य प्रदेश में घड़ियाल संरक्षण का कार्य निम्नलिखित स्थानों पर किया जाता है। तो मध्य प्रदेश में कहाँ कहाँ पर घड़ियालों का संरक्षण किया जाता है, तो वे आप एक बार में देख लीजिए। सबसे पहला है कैन घड़ियाल अभ्यारण्य छतरपुर पन्ना में इसका क्या किया जाता है, संरक्षण किया जाता है। दूसरा आ जाता है दोस्तों हमारा, ये हमारा किसके अंतर्गत आता है, सागर संभाग के अंतर्गत आते हैं। इस पर दूसरा क्वेश्चन हमारा राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य जो कि मुरैना जिले के अंतर्गत आता है। इसके बाद आता है सोन घड़ियाल अभ्यारण्य, ये हमारा सीधी शहडोल के अंतर्गत आता है। और इसके बाद हमारा लास्ट जो है हमारा वह हो जाएगा हमारा सरदारपुर अभ्यारण्य धार तथा सैलाना अभ्यारण्य, ये रतलाम में खरमोर पक्षी के लिए विख्यात है, याद रखिए। थोड़ा सा मिक्स हो गया ये क्वेश्चन। तो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अगले क्वेश्चन पे देखते हैं अपना क्या है क्वेश्चन। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना जो है वह हमारी 1956 में जबलपुर में की गई थी। कहाँ पर की गई थी? 1956 में जबलपुर में की गई थी। इसके बाद इसकी दो शाखाएं हैं, कौन कौन सी हैं, खंडपीठ है यानी, तो एक है हमारा इंदौर और एक हमारा ग्वालियर, जिसको उन्नीस सौ उनहत्तर में क्या किया गया था, स्थापित किया गया था। अब आपको छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहेंगे कि हमारे द्वारा एक PDF बनाई गई जिसमें आपकी हिंदी, सामान्य प्रबंधन, कंप्यूटर, मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान और इसके साथ साथ एक हमारी एक और क्लास, हाँ, सामान्य विज्ञान की क्लास आपके लिए हिंदी और कुल मिलाकर पांच टॉपिक है। फिर से आपको बता देता हूँ, हिंदी है और सामान्य प्रबंधन, कंप्यूटर, सामान्य विज्ञान और मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान, इन सभी की पाँच पाँच छः छः सौ क्वेश्चनों को मिलाकर हमने तीन हज़ार प्लस क्वेश्चनों की एक PDF बनाई है। अगर आप उसको परचेस करना चाहते हैं तो मैं आपको नंबर बता देता हूँ, सात सौ छियासी, नौ सौ चालीस और इकहत्तर नवासी। इस पर आप अपना WhatsApp मैसेज कर दीजिए कि PDF के नाम से हम आपको आपकी प्रक्रिया बता देंगे। प्राइस बिल्कुल न्यूनतम है, थर्टी नाइन रुपये उसका प्राइस हमने रखा हुआ है। अगर आप परचेस करना चाहते हो तो ले सकते हैं। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे दोस्तों? तो वे थे न्यायमूर्ति एम हदायतुल्ला थे। कौन थे? एम हदायतुल्ला थे। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन है, नाबालिग लड़कियों के दुष्कर्म के मामले में फांसी के प्रावधान करने वाला देश का प्रथम राज्य मध्य प्रदेश है। ठीक है, एक फैक्ट है ये। अब इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, परधौनी नृत्य। परधौनी नृत्य विवाह के अवसर पर बैगा आदिवासियों के द्वारा बारात की आगवानी के द्वारा किया जाता है। किया जाता बारात की अगवानी के द्वारा किया जाता है, यानी जब बारात का आने का समय हो दोस्तों। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे दोस्तों। क्वेश्चन है हमारा, भोपाल एक्सप्रेस भारत की पहली ऐसी ट्रेन है जिसे आईएसओ अवार्ड प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है दोस्तों। ठीक है ना। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, भोपाल में भेल द्वारा संचालित जवाहरलाल नेहरू स्कूल को भी आईएसओ प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला भारत का पहला ही स्कूल है। और एक और क्वेश्चन हम आपको बता देते हैं, याद रखिए इसी से है, भोपाल के जो वन विहार राष्ट्रीय उद्यान को भारत का आईएसओ अवार्ड प्रमाण पत्र मिलने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, चटकोरा नृत्य कोरकू आदिवासियों के द्वारा किया जाने वाला एक नृत्य है। कौन सा नृत्य की बात हो रही है? चटकोरा नृत्य। कौन सा? चटकोरा नृत्य कोरकू, कोरकू आदिवासियों की एक नाम है दोस्तों, कोरकू आदिवासियों के द्वारा ये किया जाने वाला एक नृत्य है। अब इसके बाद अगला है कि बधाई नृत्य बुंदेलखंड क्षेत्र का प्रसिद्ध नृत्य है दोस्तों। किसका? बुंदेलखंड क्षेत्र का एक प्रसिद्ध नृत्य जिसको हम बोलते हैं बधाई। अब इसके बाद आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहेंगे दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए। देखिए बार बार हर क्लास में रिपीट कर रहा हूँ, हमको भी आपके सपोर्ट की आवश्यकता होती है, हमें आप सपोर्ट कीजिए प्लीज़। छोटा सा चैनल है पर आपके सपोर्ट से हम बहुत धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, सब सहयोग भी मिलता है। बस आपसे रिक्वेस्ट इतनी सी है कि चैनल पर अगर नए हैं अभी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर व्यूअर्स हैं हमारे तो प्लीज़ तो हमारी क्लास को लाइक कीजिए। अब चलते हैं थोड़ा सा और आगे की तरफ, और अगला क्वेश्चन हमारा मध्य प्रदेश कला परिषद की स्थापना उन्नीस सौ बावन में भोपाल में की गई थी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के उज्जैन में देश की पहली मलखम्ब अकेडमी खोली गई है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला बौद्ध विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश के सांची जिले में स्थित है। किसमें? मध्य प्रदेश के सांची में स्थित है। जिला कौन सा लगता है? रायसेन। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, माचा मालवा अंचल का प्रमुख लोक नाट्य है दोस्तों। और आपको बता दें, अगर आपको देखिए पढ़ने का समय आ चुका है, अब केवल रिवीजन का समय नहीं रह गया है, आपको अब अपना लक्ष्य बनाना है। डे बाय डे आपको एक सिलेबस या कह सकते हैं एक पूरा एक चैप्टर आपको तैयार करके रखना है कि आज हमको इस चैप्टर के बारे में पढ़ना है या आज हमको ये टॉपिक खत्म करना है। टॉपिक बाय टॉपिक आप डे बाय डे कंप्लीट करिए, क्योंकि अब समय रिवीजन का है, अब समय नहीं रह गया है कि आप विस्तार से पढ़ें, पूरा डीप पढ़ें। हाँ, अगर आपको सक्षम है पढ़ने में तो आप कर सकते हैं, लेकिन अब मैं आपसे यही कहूँगा जितना हो सके आप अब आप test series, question bank, PDF, objective question कुछ भी करें, कहीं से भी करें, जरूरी नहीं है आप हमारी ही पीडीएफ को परचेस करें। आप हम तो कहते हैं कहीं से भी आप जिस सब्सक्रिप्शन लिए हो, ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन किए हो, पर जो करना है आप जल्द से जल्द करिए। आपको इस वक्त करके दिखाना है, ठीक ना। ये मत करना कि हम ट्राई करें, नहीं, करके दिखाना है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ढोला मारू की कथा यह लोक नाट्य मध्य प्रदेश के राजस्थान जिले से राजस्थान से जुड़े हुए सीमा क्षेत्र में प्रचलित है। अब अगला है, गधों का मेला कहाँ लगता है? तो गधों का मेला दीपावली के बाद चित्रकूट जिला सतना में लगता है। एक चित्रकूट कर भी है जो कि उत्तर प्रदेश में आता है, याद रखना, इसी से सटी हुई सीमा है इसकी।
अगला क्वेश्चन हमारा, मध्य प्रदेश वित्त निगम की स्थापना 30 जून 1955 को हुई, जिसका मुख्यालय इंदौर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, गोंड जनजाति के प्रमुख देवता कौन है? तो गोंड जनजाति के जो प्रमुख देवता है वह बूढ़ा देव हैं, ठाकुर देव हैं और दूल्हा देव हैं। ये इनके प्रमुख देवता के नाम से जाने जाते हैं। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और गोंड जनजाति में दूध लौटावा प्रथा प्रचलित है अथवा गोंड जनजाति में मामा एवं बुआ की लड़की से विवाह करना श्रेष्ठ माना जाता है। अब अगला क्वेश्चन दोस्तों, प्रदेश क्या कह सकते हैं, मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति भील है, मालवा तथा निमाड़ में मुख्य रूप से पाई जाती है। तो मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन भी आ चुका है। तो मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जो हमारी जनजाति है वह भील है और जो कहाँ निवास करती है? मालवा तथा निमाड़ में मुख्य रूप से निवास करती है। अगला क्वेश्चन है, अगर आप उससे पहले अगर आप हमारे पटवारी के ग्रुप से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो देखिए हमने नीचे नंबर दे दिया डिस्क्रिप्शन में, और अगर आपको पीडीएफ परचेस करना तो उसका भी नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप वहां पर अपना पूरा नाम और जिले का नाम टाइप करके हमको भेज दीजिए, हम आपको ग्रुप में ऐड कर लेंगे। इंस्टाग्राम पेज की भी हमने लिंक आपको दे दी है, वहां से जाकर आप हमारे पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। इसके बाद भील जनजाति की भाषा भीली होती है, जो राजस्थानी, गुजरात, गुजराती व मराठी का एक मिश्रित रूप होता है दोस्तों। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन हमारा ग्राम न्यायालय स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य हमारा ही प्यारा मध्य प्रदेश है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्य का प्रथम समाचार पत्र ग्वालियर अखबार था। दोस्तों जो राज्य का प्रथम जो हमारा ए, क्या था अखबार था, ग्वालियर अखबार के नाम से जाना जाता था, जिसकी शुरुआत 1940 में हुई थी और ये उर्दू भाषा में क्या हुआ था, प्रकाशित हुआ था और साप्ताहिक अखबार था जी, याद रखना सप्ताह में एक बार आता था। कौन सा था? ग्वालियर अखबार था, 1940 में प्रकाशित किया गया था, उर्दू भाषा में ये छापा जाता था। अगला है, राज्य में हिंदी भाषा में प्रकाशित होने वाला अखबार प्रथम अखबार कौन सा था? मालवा अखबार था। शुरुआत कब हुई थी? 6 मार्च उन 1848 को हुई थी और ये कहाँ से निकलता था? इंदौर से निकलता था, ठीक है, इंदौर से नहीं प्रकाशित होता था। तो दोस्तों आपको ये नाम याद होगा होंगे, उम्मीद है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आप देख रहे हैं, मध्य प्रदेश हिंदी भाषा में गजेटियर प्रकाशित करने वाला भारत का प्रथम राज्य है, याद रखना। इसके बाद है मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग का गठन 9 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को किया गया। इसके प्रथम आयुक्त श्री एन वी लोहानी थे। अगर दोस्तों आपको पीडीएफ परचेस करनी है तो नीचे मैंने नंबर दे दिया है और तो आप जल्द से जल्द उसको परचेस कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन है हमारा, जाबाली ऋषि की तपोभूमि के नाम से नाम पर ही एक जगह का नाम जबलपुर पड़ा। कहने का मतलब है जो जाबाली ऋषि जाबाली ऋषि की तपोभूमि के नाम पर ही जबलपुर नाम पड़ा, याद रखिए, ठीक ना। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, पचमढ़ी समुद्र तल से 3555 फीट की ऊंचाई पर स्थित है।
इस स्थल की खोज का श्रेय ब्रिटिश साम्राज्य के एक अधिकारी कैप्टन जे फॉरसीथ को जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, मोगली लैंड सिवनी जिले के पेंच राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत की पहली मोबाइल बैंक सेवा मध्य प्रदेश में लक्ष्मी वाहिनी बैंक सेवा के नाम से प्रारंभ किया गया है। यह बैंक की गाड़ी में स्थापित किया गया है जो गांव-गांव जाकर लोगों को बैंकिंग की सुविधा उपलब्ध कराती है, जैसे बैंक से पैसे निकालना, एंट्री करना और भी बैंक से रिलेटेड काम होते हैं, उन सारे कामों को करता है। अगला क्वेश्चन है, बेरोजगारी भत्ता देने वाला भारत का पहला राज्य हमारा मध्य प्रदेश बना है। इसके बाद मध्य प्रदेश की सर्वप्रथम नगर पालिका दतिया थी दोस्तों। तो मध्य प्रदेश की जो सर्वप्रथम हमारी नगर पालिका थी वह दतिया थी। और नगर निगम और कब थी दोस्तों? 1950 में थी। और नगर निगम कौन थी? जबलपुर थी। कौन थी दोस्तों? जबलपुर थी। अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। सिंगरौली मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी के नाम से भी जानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, जबलपुर मध्य प्रदेश का पहला नगर निगम है जैसे 1834 में बनाया गया था दोस्तों। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अशोकनगर जिले के मुंगावली में मध्य प्रदेश की पहली खुली जेल स्थित है। अगला क्वेश्चन यहीं से आपसे रिलेटेड है, इंदौर में मध्य प्रदेश का पहला सूखा बंदरगाह स्थित है। अब अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा, मध्य प्रदेश का पहला आदिवासी खेल विद्यालय कहाँ है? तो अलीराजपुर में दोस्तों। तो आज के लिए दोस्तों क्लास में इतना ही, और उम्मीद है क्लास आपको पसंद आई होगी। कल हम एक और नए कंटेंट के साथ आपसे मिलेंगे। जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।